नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल NKJ Creations पर आपका स्वागत है सेहत से जोड़ी बहुत काम की बाते और घरे लूपाए वासिंग मसीन में कपड़े डालते समय अगर आप ब्लीच का इस्तिमाल करते हैं तो ब्लीच की जगा नेम्बू का रश डाले इससे कपड़ों को नुकसान भी नहीं होता है और कपड़ों की चमक भी नहीं जाती है बावासिर की दिक्कत हो तो ताजा दूद से पैरों की मालिस करें इससे आपको वहाती फैदा मिलेगा अगर किसी को नकसील हो जाए तो माथे पर फिटकीरी का लेप लगाने से नाक से खूनाना बंद हो जाता है अगर आपकी गर्दन में दर्द रहता हो तो आप लहसुन की दो कली सरसुर के तेल में पका कर इससे गर्दन पर मलें इससे गर्दन का दर्द दूर हो जाएगा अगर आपको खासी की समस्या रहती है तो नीम की पत्तियों को सुखा कर चूर्ण बना ले और एक चोथाई छोटी चम्मच चूर्ण सहद में मिला कर सेवन करे इससे आपको खासी में जल्दी आराम मिलेगा 6. केले और अंडे को कभी भी एक साथ नहीं खाए इस सरीर के लिए नुकसान दायक हो सकते हैं 7. जिन लोगों के मुँ में च्छाले रहते हों वो खाना खाने के बाद थोड़े से सौंप चबाएं इससे आराम मिलेगा 8. सौंट को बहुत महीन पीज कर बकरी के सुध दूध में मिलाकर नाक से बार बार खिचने से सभी प्रकार के सिर दर्द में आराम मिलता है 9. अगर खीरे के एक टुकडे का रस निकालकर होठो पर लगाएं इससे होठो का फटना बंद हो जाएगा 10. अगर आपकी होठ फटने की दिक्कत हो तो मक्षन में नमक मिलाकर ओटो को लगाने से फटे ओट ठीक हो जाएंगे 11. अगर आपके चेरे पर मुहासे निकलाएं तो आप प्याज के रस को सहर में मिलाकर मुहासो पर लगाएं इससे मुहासे दूर हो जाएंगे 12. खड़े होकर कंगी करने वाले लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं क्योंकि इसका सीधा असर इंसान के दिमाग पर पड़ता है 13. रात को नीद पूरी ना होने से चेहरे पर जुरियां आने लगते है 14. कमर दर्द से राहत पाने के लिए उबलते हुए पानी में थोड़ा सा सौंट का चूरन मिला कर काढ़ा बना कर पिए इससे कमर के दर्द में आराम मिलता है 15. अगर आपको पेट में दर्द हो रहा हो तो पूदीने के पत्तों को चबाए 16. कच्चा सलगम खाने से दिमाग और नजर तेज होती है 17. रोजाना सुबा गरम पानी के साथ एक चमश मेथी का चूरन खाने से घुटनों के दर्द में आराम मिलता है 18. रात को सोती समय पैरों की तलवे फर देशी घी से मालिस करें इससे पैरों का सुनपन दूर हो जाता है 19. रात को सोती समय चार चमश देशी घी में थोड़ा सा केसर मिला कर लेने से कप्ज की समस्या दूर हो जाएगी 20. अगर आपकी सीर का दर्द ना जाए तो तूलसी की पतियों के रस में अदरक का रस मिला कर माथे पर लगाएं और थोड़ा सा रस पियें इससे सीर दर्द ठीक हो जाएगा 21. कान के दर्द से छुटकारा पाने के लिए सरसो के तेल में एक चमश अजवाइन मिला कर गैस पर गरम कर लें और फिर उसे चान कर बुंद बुंद करके दीन में तीन बार डालने से कान के दर्द में राहत मिलती है 22. दस गराम अनार के छिलको को पानी में उबाले और फिर उसमें एक चुटकी फिटकेरी मिला कर बार बार कुल्ला करने से गले की सुजन में आराम मिलता है नमबर तेज, बहरापन दूर करने के लिए तुलसी के पत्तों का रस सर्शों के तेल में मिला कर गरम करके कान में डाले, इससे कान का बहरापन दूर हो जाएगा नमबर चौबिस, आग से जल जाने पर कच्चे आलू को पीश कर रस निकाल लें, फिर जले हुए अस्थान पर उस रस को लगाने से अराम मिलता है, इसके अतिरिक इमली की छाल जला कर उसका महीन चोन बना लें और उस चोन को गो घरीत में मिला कर जले हुए अस्थान पर हासी हो गई है तो फिटकेरी को तवे पर भूल लें और उसे महीन पीश लें, तरपस्चात तिन रती फिटकेरी के चून में समान मात्रा में चीने मिला कर सुबह दोपर और साम को सेवन करने से कुकुर खासी ठीक हो जाती है, नमबर 26, इसाब की जलन को दूर करने के लिए ताजे करेले को महीन महीन काट लें, पुना उसे हाथों से भली प्रकार मन दें, करेले का पानी इस्टेल या सीसे के पात्र में इकठा करें और वहीं पानी 50 क्राम की खुराक मना कर तीन बार सुबह दोपर और साम को पीने से पिसाब की कड़क या जलन ठीक हो जाती है, 27, सुजन वाली जगा पर गुलाब जल में कपूल मेरा कर लगाने से सुजन कम हो जाती है, 28, आप प्रोजाना एक लॉंग एक गलास पानी के साथ निगल ले, इससे पेट दर्थ और कब्ज की समस्या दूर हो जाएगी, 29, गाय का दूद भैंस के दूद से हलका होता है और जल्दी हजम भी होता है, 30, तुलसी और अदरक का रस पांस से साथ बुंद सहद में मिला कर चटाने से, बच्चों का कफ सर्दी और जुकाम ठीक हो जाता है, 31, निम्बू का रस और एक चमस सहद को एक गलास गरम पानी में मिला कर प्रती दिन खाली पेट पीने से मोटापा दूर हो जाता है, ऐसा तीन महिने तक निरंतर करना चाहिए, इससे आपका मोटापा जल्दी खतम हो जाएगा, 32, कान में दर्द हो तो प्याज को पीस कर उसका रस कपड़े से चान ले, फिर उसे गरम करके चार मुंद कान में डालने से कान का दर्द खतम हो जाता है, 33, गिल्टी के दर्द से छुटकारा पाने के लिए प्याज पीस कर उसे गरम कर ले, फिर उसमें गो मुत्र मिलाकर छोटी सी टिकरी बना ले, उसे कपड़े के सहारे गिल्टी पर बांधने से गिल्टी का दर्द गिल्टी समाप्त हो जाती है, 34, दात में दर्द हो तो हल्दी यम सेंधा नमक महीन पीस कर उसे सुध्य सर्षों के तेल में मिलाकर सुबह साम मंजन करने से दातों का दर्द बंद हो जाता है, 35, छोटे बच्चों के पेट में कीड़े हो तो सुबह यम साम को प्याज का रस गरम करके एक चमच पिलाने से कीड़े अवस्य ही मर जाते हैं, 36, पेट के केचुए यम कीड़े को खतम करने के लिए एक बड़ा चमच सेम के पत्तों का रस यम सहत समान मात्रा में मिलाकर सुबह दोपहर और साम को पीने से केचुए तथा कीड़े चार से पांच दिन में मर कर बाहर निकल जाते हैं, 37, छोटे बच्चों को उल्टी और दस्त हो रहा हो तो पके हुए अनार के फल का रस गुनगुना करके सुबह और दोपहर और साम को एक एक चमच पिलाने से सीसू ओमन अवर्श्य ही बंद हो जाता है, 38, कबज दूर करने के लिए एक बड़े साइच का निम्बू काट कर रातरी भर ओस में पड़ा रहने दें, फिर फ्राता का एक गलास चीनी के सर्बत में उस निम्बू को निचोड़ कर तथा सर्बत में नाम मातर का काला नमक डाल कर पीने से कबज निश्टी तरुप से द 49, अगर आपका पेट खराब रहता हो, तो केले पर जीरा लगा कर खायें, नमबर 40, ज्यादा पानी पीने वाला इंसान हमेशा स्वस्त रहता है, नमबर 41, ज्यादा खाने वाला ब्यक्ति हमेशा सूस्त रहते हैं, नमबर 42, अमरूद की राक खाने से पुरानी से पुरानी खासी भी दूर हो जाती है नमबर 43 अगर महावारी में टांगों और पेट में दर्द रहता हो तो अद्रग और नीम के पत्तों का रस पीने से जल्दी ही आराम मिलता है नमबर 44 रुजाना खाली पेट अनार का सिवन करने से पूरुसों में सारीक समस्या नहीं होती है इसके साथी सारीक कमजोडी जैसी समस्या भी कम हो जाती है नमबर 45 महिलाओं की तुल्ला में पूरुसों की लिए अनार खाना अधिक फैदमन्द होता है दोस्तों आपको यह जनकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और अगर आपको यह जनकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सेया जरू करें और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दवाना बिलकुल भी नहीं भूले धन्यवाद